अब देखते हैं do while loop. हाँ, हम लोग वाइल देख चुके हैं, तो अब do while loop. तो सबसे पहले ये भी while loop की तरह ही है, बस इसमें एक थोड़ा सा डिफरेंस है कि ये जो है पहले कंडीशन चेक नहीं करता है, पहले एग्जीक्यूट हो जाता है इसका जो बॉडी है और उसके बाद कंडीशन चेक करता है। एक यही डिफरेंस है। इसका पहले सिंटैक्स देखते हैं, उसके बाद एक्सप्लेन करूँगा कि अच्छे से। सिंटैक्स क्या है कि यहाँ पे डू डू एक कीवर्ड भी है और वाइल तो हमें पता है कि कीवर्ड ही है। यहाँ पे डू, यहाँ पे इसका जो while do while loop का इसका बॉडी स्टार्ट हो जाता है। एक और बात ध्यान देने वाली बात ये है कि जब हमने while loop देखा था तो उसमें क्या है कि जो कंडीशन, जैसे अगर हम देखें तो उसका सिंटैक्स क्या था, वाइल और यहाँ पे कंडीशन एंड then यहाँ पे बॉडी था। तो ध्यान देने वाली बात यह है कि यहाँ पे सेमी कॉलन नहीं था। अगर ये सेमी कॉलन हो जाता तो ये स्टेटमेंट कंप्लीट होता, तो उसके बाद वाला ये बॉडी जो बॉडी है ये इंडिपेंडेंट हो जाता है इस लूप से। तो इसीलिए यहाँ पे सेमी कॉलन नहीं था। क्यों? क्योंकि वो इसी बॉडी जो ये नीचे वाला जो पार्ट है इस while loop का पार्ट होगा। अब यहाँ पे क्या है कि डू यहाँ से स्टार्ट हो रहा है और लास्ट में कंडीशन चेक हो रही, तो इसलिए यहाँ पे सेमी कॉलन है। तो ध्यान रखना है कि वाइल में जो है सेमी कॉलन नहीं है, लेकिन do while में लास्ट में सेमी कॉलन है। और एक और बात, अगर आपको ये सब पता है तो ऐसा नहीं सोचना है कि मैं कितनी छोटी-छोटी बातें बता रहा हूँ, क्योंकि हाँ अगर आपको पता है तो अच्छी बात है, लेकिन मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि मैं आपको ये सोच रहा हूँ कि सी जो प्रोग्रामिंग है आप एकदम बिगिनर है, आपको कुछ नहीं आता, इसलिए मैं हर एक पॉइंट को जो है बता रहा हूँ ताकि कहीं भी आगे चल के थोड़ी सी भी दिक्कत ना हो, थोड़ी सी भी कंफ्यूजन ना रहे। अगर आपको आता है तो अच्छी बात है, और मैं उनके लिए बता रहा हूँ जिनको एकदम से नहीं आता तो उनको हेल्प मिल जाएगी। फिर भी अगर आता भी होगा तो मेरे ख्याल से आपको कुछ ना कुछ बेनिफिट ज़रूर होगा जब आप प्रोग्रामिंग करोगे तो। यहाँ पे हो गया। तो ये क्या है कि स्टेटमेंट सबसे पहले आएगा हमारा कंट्रोल यहाँ पे डू पे, डू पे आने के बाद ये इसका जो बॉडी है इसके अंदर आएगा, जो भी नंबर ऑफ स्टेटमेंट्स होंगे एग्जीक्यूट होगा और यहाँ पे लास्ट होगा। लेकिन जब सारे जब स्टेटमेंट एग्जीक्यूट हो जाएंगे तो फिर यहाँ जो है कंडीशन चेक होगी। अगर वह कंडीशन ट्रू होती है तो दोबारा से हमारा कंट्रोल यहाँ आएगा, बॉडी में एग्जीक्यूट होगा, प्रोग्राम रन करेगा। एक और बात है कि यहाँ पे पहले वाइल में क्या था कि पहले ही टॉप पे कंडीशन चेक होती थी, अगर फॉल्स हो गया तो एक बार भी एग्जीक्यूट नहीं होगा। इसमें क्या है कि अगर इवन की कंडीशन अगर फॉल्स भी है ना तो भी हमारा एक बार ये स्टेटमेंट एग्जीक्यूट होगा ही होगा। इसका जो फ्लो चार्ट है इसका हम देख लेते हैं। हाँ, यहाँ जैसे क्या है कि इन यहाँ पे कंट्रोल आया, कंट्रोल आने के बाद इनसाइड लूप, अब क्या है कि लूप के इनसाइड में आ गया। उसके बाद जितने सारे स्टेटमेंट्स हैं वो एग्जीक्यूट होंगे। उसके बाद लास्ट में जो है कंडीशन चेक होगी। अगर कंडीशन ट्रू मिलती है दोबारा से इसके इनसाइड ऑफ लूप के आ, में आ जाएगा और बाकी जो जितने सारे स्टेटमेंट्स हैं बॉडी के अंदर वो एग्जीक्यूट होंगे। और अगर फॉल्स फॉल्स होता है तो ये आउट ऑफ लूप। मेरा ख्याल से ये क्लियर हो गया। तो इसके ऊपर हम एक एग्जांपल देखेंगे। बाकी ये ये जो सिंटैक्स है आप देख सकते हो।